हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त टेस्टी MUTTON KABULI PULAO की recipe, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और इसका जो मटन है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, जूसी और टेंडर बनता है। तो एक बार मेरे तरीके से MUTTON KABULI PULAO आप ज़रूर बनाकर देखेंगे। बहुत ही सिंपल तरीक़ों से एकदम कम मसालों के साथ में ये पुलाव बनकर रेडी होता है, लेकिन टेस्ट इतना औसम होता है कि अगर आपने एक बार इस काबुली पुलाव को बनाकर रेडी कर लिया ना, तो हफ्ते में से एक से दो बार तो आपको इसी की फरमाइश आएंगी। और सिंपल मसालों के और सिंपल मेजरमेंट के साथ में आज मैं आपको ये पुलाव की रेसिपी दूंगी। तो अगर आपको रेसिपी पसंद है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, हमें काबुली पेशवारी पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले इस तरह के चने लगेंगे। तीन चनों को हमने रात भर भिगो कर रखा है और अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे। और वॉश करने के बाद जो है ना, तो इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे बॉईल कर लेंगे। तो हमें इतने से हम बॉईल कर लेंगे। अच्छा, तो देखिए अब हमें मटन किस तरह का लेना है। हमें जो मटन है ना, इस तरह का मछली का लेना है, जो पिंडड़ी का होता है ना, उस तरह का हमने मटन लेना है। और देखिए इस तरह के बड़े बड़े पीसेस लेना है। ये देखिए हमने पूरा इस तरह का मटन लिया है। तो बस इस तरह का हमने मटन लेना है, बड़े बड़े पीसेस में लेना। आप चाहते तो छोटे छोटे कर सकते हो, लेकिन जो Kabuli pulao होता है ना, उसमें इसी तरह के बड़े बड़े पीसेस यूज़ किए जाते हैं। अब इसके साथ में आपको मैं बताती हूँ, कुछ नलियाँ भी हमें यूज़ करना है। देखिए ये इस तरह के बोन्स यूज़ करना है। इसी से जो है तो Kabuli pulao का फ्लेवर आता है। बस ये वाला जो गोश्त है, ये वाला गोश्त लेना है जिसे मछली का कहते हैं, और ये नलिया लेना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसे हमें किस तरह से बॉईल करना है। तो हमने पहले जो है तो इसे वॉश कर लिया था, एक से डेढ़ घंटा भिगो कर रखा है और वॉश किया हुआ मटन है ये। अब इसे डायरेक्ट हम कुकर में ले लेंगे। और ये जो मटन है ये है एक किलो से ज़्यादा और डेढ़ किलो से कम। तो हमने जितने राइस लिए ना उस हिसाब से लिया है। तो राइस भी हम एक से एक किलो के थोड़े से ऊपर लेंगे तो उतना ही हमने मटन यूज़ किया। अब इसके ऊपर नलिया डाल ली है। यहाँ पर हम दो गिलास पानी डालेंगे, क्योंकि हमें स्टॉक बनाना है, इसकी यखनी बनाना है। नमक मिलाएंगे इसमें हम वन टीस्पून। अब इसमें देखिए इस तरह से हमने दो गांठें लहसुन के लिए इसे मोटा मोटा जो है तो छन्नी बत्ते में कूट लिया है। अदरक का टुकड़ा लिया है दो से तीन इंच, इसे भी मोटा मोटा जो है तो कूट लिया है हमने छन्नी बत्ते में। और दो मीडियम साइज़ के अनियन लिए, इसे अब हम इसमें डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है ताकि सारी चीज़ें इस मटन में मिक्स हो जाए, नमक वगैरह।
अब इसे जो है तो कुकर का ढक्कन ढक लेना है, 30 से 40 मिनट इसे बॉईल करना है, क्योंकि इसे हमें बहुत अच्छी तरीके से बॉईल करना होता है, ज़रा सा भी कच्चा नहीं। जितना हम नॉर्मली बॉईल करते हैं मटन को, उससे ये ज़्यादा बॉईल होता है, क्योंकि इसकी जो बोटियाँ होती है एकदम सॉफ्ट होती है। कुकर का ढक्कन ढक के हम बॉईल करने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर हमने बासमती राइस इसे 2 से 3 घंटे पहले भिगो कर रख दिया था और अच्छे तरीके से साफ लेना है। देखिए यहाँ पर राइस भी भिगो कर अच्छे तरीके से रेडी हो चुके हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है तो हमने चने बॉईल कर लिए हैं अच्छी तरह से। देखिए इस तरह के चने हमारे रहना चाहिए, बस एक हाथ में डाले कि ये इस तरह से हो जाए। देखिए यहाँ पर हमारा मटन अच्छे तरीके से बॉईल हो चुका है। मैं आपको खोल कर बताती हूँ। बहुत अच्छी तरीके से हमें गला कर रेडी करना है ताकि एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सा हो जाए। तो देखिए देखने में हमें लग रहा है ना कि एकदम सॉफ्ट है ये। तो अब इन पीसेस को जो है तो सारे पीसेस को हमें अलग निकाल लेना है और बहुत ज़्यादा ये सॉफ्ट हुआ है। देखिए आपको ऐसे हाथ लगा कर और ऐसे इसको हिलाकर ही समझ में आ रहा है कितना ज़्यादा सॉफ्ट हुआ है ये। तो इस तरह का कोई बोल लेंगे, उसमें हम ये सारे पीसेस निकाल लेंगे और यखनी इसी तरीके से इसमें रहने देंगे। अब यखनी को क्या करना है वो भी मैं आपको वीडियो में बताती हूँ आगे। खाली ये हमें पहले निकाल लेना है। ये पीसेस देखो क्या शानदार तरीके से गल चुके हैं, एकदम अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुके हैं। देखो एक हाथ लगाया नहीं कि पीस टूट चुका है। अब इसमें जो अनियन वगैरह है ना, ये थोड़ा सा छान कर हमें निकाल लेना है। देखिए मटन हमने निकाल के रेडी कर लिया, इसे साइड में रख देंगे हम। अब इस वाटर में देखिए हमें कुछ स्पाइसेस मिलाना है। देखिए 1 टीस्पून इसमें हमें लाल मिर्च पाउडर मिलाना है, धनिया पाउडर मिलाना है 1 टीस्पून, साबुत धनिया डालना है 1 टेबलस्पून, 2 टेबलस्पून ज़ीरा डालना है। देखिए 4 हरी इलायची, 4 से 5 लौंग, काली मिर्च हाफ टी स्पून, 2 से 3 दालचीनी के टुकड़े। इस तरह से जावित्री का एक पत्ता डालना है। थोड़े से दिख रहे हैं वो ले लो। अब देखिए ये जो हमारा यखनी है इसमें और थोड़ा सा हम पानी डालेंगे, क्योंकि लगभग हमें 2 लीटर जितना पानी लगेगा, और इसे बॉईल करेंगे।
अब इस यखनी को हमें बॉईल करना है। अब देखिए जो ये हमने यखनी रखी थी ना, इसमें भी अच्छी तरीके से बॉईल आ चुका है। बॉईल हमें इसलिए करना है ताकि हमने जितने भी स्पाइसेस डाले हैं ना तो उसका भी जो है तो फ्लेवर इस यखनी में आ जाए। और हम इस यखनी को हमें छान लेना है, तो इसलिए अच्छे तरीके से हमें बॉईल लाना है इसमें, ताकि सारे स्पाइसेस का एकदम बढ़िया तरीके से फ्लेवर हमारा आ जाए। और ये अच्छी तरीके से बॉईल हो चुकी है। अब इसे हम उतार लेंगे गैस से। अब देखिए हमारी यखनी अच्छी तरीके से पक चुकी है। अब इसे हम छान लेंगे। अब ये जो स्पाइसेस है हमें फेंकना नहीं है, हम इसका इसे पीस कर कोई भी सालन में या कोई भी सब्जी में यूज़ कर सकते हैं। इसे बारीक अच्छे तरीके से पीस कर हम यूज़ कर सकते हैं। ये हमारी यखनी जो है तो एक, एक से डेढ़ लीटर हमारी रेडी हो चुकी है। इसमें सारे फ्लेवर्स आ चुके हैं। अब मैं आपको आगे बताती हूँ क्या। देखिए यहाँ पर जो हमें हमारे राइस है इसे बॉईल करके लेना है। तो बॉईल करने के लिए हमने एक भगोने में आधा भगोना भरकर पानी लिया और इसे पकने दिया है। अब इसमें डालेंगे तीन चम्मच नमक। क्योंकि ये जो पानी है तो हम छान लेंगे, तो इसलिए थोड़ा सा तेज़ नमक हमें डालना, यानी थोड़ा ज़्यादा डालना है, तीन से चार चम्मच। अब इसमें जो हमारा राइस है इसे निथार कर डाल देंगे बॉईल होने के लिए। अब इसे हमें पकने देना है। पकने के लिए छोड़ देंगे पंद्रह से बीस मिनट, ताकि इसमें एक अच्छा सा बॉईल आ जाए। आगे मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। तो देखिए यहाँ पर हमारे जो राइस तरीके से बॉईल हो चुके हैं। यहाँ पर हमारा जो राइस अच्छे तरीके से बॉईल हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे, यानी निकालेंगे। इस तरीके से बॉईल होना चाहिए हमारा। देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा राइस बॉईल हो चुके हैं। अब इसे हम एक बड़े बोल में निकाल लेंगे, इस तरह से छान लेंगे और पूरा पानी निथार प्लेट में रख देंगे। अभी जितना ये सारा हम निथार लेंगे, ये पानी की हमें ज़रूरत नहीं है, सारा हम छान के ये भगोना खाली कर लें। यहाँ पर हमने जो है तो राइस बॉईल कर लिया है और भगोने में थोड़े से हमें राइस नीचे की तरफ रखना है इस तरह से, ताकि हम इसे दम दे तो अगर नीचे थोड़ा बहुत कुछ मसाला जले वगैरह तो ये राइस पे इफेक्ट आए, हमारे मसाले पे कोई फ़र्क ना पड़े। अब इस पे हम इस तरह से चने बिछा देंगे। आप यहाँ पर जो है तो ड्राई फ्रूट भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन ये काबुली चने में हमारे घर पे ड्राई फ्रूट नहीं पसंद किए जाते, इसलिए हमने ड्राई फ्रूट अभी नहीं डाले। देखिए इस तरह से हम चने बिछा देंगे।
अब इसके ऊपर हम जो है तो हमारा जो बॉयल मटन है ये डाल देंगे। इस तरह से हम नलिया और मटन हमारा डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से हमने फैला देना है। देखिए इस तरह से हमने मटन बिछा लिया है। अब इसके ऊपर हम राइस डालेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने ये बिछा लिया राइस। अब देखिए इस तरह से हम जो है तो यखनी डालेंगे। एक झारा लेंगे और झारे की मदद से सारी यखनी को जो है तो फैला देंगे इस तरह से। देखिए हमने पहले से तो अभी तक के ना घी डाला है ना कोई ऑयल डाला है, तो हमने यहाँ पर 250 ग्राम घी को देखिए अच्छी तरह से गर्म कर लिया और अब इस पे डालेंगे। तो चावल जो है तो हमारे खिले खिले इसी तरीके से बनते हैं क्योंकि इसमें घी या ऑयल ज़्यादा डाला जाता है। घी से जो है तो वो ऑथेंटिक फ्लेवर आता है, तो इसलिए आप भी घी इस्तेमाल कीजिए या फिर आप ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने ऑयल को फैला लेना है। ये देखिए इस तरह से गरम गरम ऑयल जो है तो हमने इसमें फैला लेना है। इसमें थोड़ा ज़्यादा जाता है ऑयल ताकि इसमें जो है दम बहुत अच्छी तरीके से आए। अब इसे 25 से 30 मिनट जो है तो पकने देना। तो 10 मिनट हम फुल फ्लेम पर पकने देंगे जब तक इसमें दम ना आए, और फिर बा-, 15 से 20 मिनट स्लो फ्लेम पर इसे पकने देंगे। फिर मैं आपको बताती हूँ पकने के बाद हमारा जो है कितना अच्छा Kabuli pulao बनकर रेडी होता है। तो देखिए यहाँ पर जो है तो हमारे पुलाव में बहुत अच्छी तरीके से दम हो चुका है। मैं आपको खोल कर बताती हूँ। गैस पर हमने जो है तो 35 से 40 मिनट रखा इसे और फिर 5 मिनट के लिए बस ऐसे ही रख दिया था, बिना गैस वाले, यानी गैस को बंद करके रखा था। आप देखिए इसका टेक्सचर कितना अच्छा है और राइस देखिए कितने खिले खिले बने हैं। तो बस ये पूरा घी का कमाल है, इतने खिले खिले राइस बनना। इसमें हमने घी ज़्यादा यूज़ किया है ना, इसलिए ये बहुत खिले खिले बने हैं। अब इस तरीके का हम एक झारा लेंगे और इस जो है तो पुलाव को हम नीचे ऊपर करेंगे ताकि सारे मसाले जो है तो एग्जैक्ट हमारे पुलाव में आ जाए। और देखिए नीचे जो चने हैं वो भी ऊपर आ जाए। और देखिए कितना ज़्यादा हमारा जो है तो मटन इसका जूसी बना है और इसके पीस देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं। तो एक बार आप ज़रूर से जो है तो ये Kabuli pulao बनाकर देखेंगे। इसमें जो नलिया है तो मैं आपको बताती हूँ कि हमें नलियों को भी किस तरह से जो है तो यूज़ करना है। देखिए देखने में कितना ज़्यादा शानदार लग रहा है। अब हम एक सर्विंग डिश लेंगे और इसमें जो है तो ये पुलाव सर्व करेंगे।
और ये जो Kabuli pulao होता है ना, बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल होता है और बहुत टेस्टी होता है। तो देखिए अब हम एक सर्विंग डिश में इसमें सारा पुलाव निकालने के बाद में इसमें एक नल्ली भी डालेंगे। तो नल्ली का जो गूदा है लेंगे और जो एक पीस है मटन का, देखिए कितना ज़्यादा जूसी और कितना फ्लेवरफुल मिला है। तो इस तरीके की बाइट अगर हमें मिल जाए तो क्या कहने। तो एक बार जो है तो मेरे तरीके से Kabuli pulao ज़रूर बनाकर देखिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद है तो मेरे दिल से रिक्वेस्ट है ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है ना उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर अमेजिंग से वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो वॉच करने के लिए शुक्रिया गाइस। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक।